Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं नितिन कुमार और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Lucent Classes में। दोस्तों, हमने राजपूताना डायनेस्टी के बारे में पढ़ा, तो उसके बाद जो डायनेस्टी आती है वो दरअसल दिल्ली सल्तनत होती है। Medieval history हमारा शुरू हो गया है। तो दोस्तों, ये जो है हमारा बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है दिल्ली सल्तनत, क्योंकि इससे हर एक साल क्वेश्चन आते हैं, चाहे वो Ssc हो, Upsc के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और Ssc के लिए भी दोस्तों, क्योंकि ये चैप्टर से समझ लीजिए कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होता है तो इससे एक या दो क्वेश्चन तो आता है, हमेशा फिक्स है। तो देखिए, दिल्ली सल्तनत में हम लोग पढ़ेंगे कि कौन ऐसा मुस्लिम था जो भारत पे आक्रमण हुआ, क्योंकि देखो जब पृथ्वीराज चौहान जो थे, जब उनके टाइम से मुस्लिम रूलर्स आने लगे थे, हमारे भारत में आक्रमण हो गया था मुस्लिमों का आना। तो मोहम्मद बिन कासिम जो थे वो दरअसल पहले मुस्लिम थे जो कि भारत पे आक्रमण किए थे, लेकिन भारत में अपनी सत्ता रखी नहीं थी दोस्तों। ठीक है, ये दरअसल फिफ्टीन, अ, सेवन हंड्रेड फिफ्टीन से लेके ट्वेल्व हंड्रेड सिक्स ए डी में ये दरअसल अटैक किए थे, बहुत बार अटैक किया लेकिन कामयाब नहीं हो पाए। लेकिन जब पृथ्वीराज चौहान के टाइम मोहम्मद गौरी जब आया तो उसका केवल मेन मकसद था भारत को लूटना, अपनी सत्ता वहाँ पे नहीं, मतलब किंगडम नहीं बनाना, वहाँ पे इसका इरादा नहीं था मोहम्मद गौरी का। तो जब बैटल ऑफ तराइन होता है, फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन 1191 में पृथ्वीराज चौहान उस वक्त मोहम्मद गौरी को हरा देते हैं। अब मोहम्मद गौरी हारने के बाद अब यहाँ पे आता है कौन, कुतुबुद्दीन ऐबक। जब मोहम्मद गौरी पूरी तरह से घायल हो जाता है फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन में, तो मोहम्मद गौरी का जो कमांडर रहता है कुतुबुद्दीन ऐबक, वो आता है और उसको वहाँ से ले जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक दरअसल स्लेव था, एक आप कहिए तो वो, हम्म, कमांडर भी कह सकते हैं। तो किसका वो था कमांडर, तो कुत-, मोहम्मद गौरी का कमांडर था कुतुबुद्दीन ऐबक। और वो दरअसल क्या करता है, 1192 में सेकंड बैटल ऑफ जब तराइन होता है तो मोहम्मद गौरी जो रहता है father in law of Prithviraj Chauhan के साथ मिलकर, जयचंद जिसका नाम था, वहाँ उसके साथ मिलकर किसको हराता है, पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है। अब वहाँ हराने के बाद यहाँ से क्या होता है, मोहम्मद गौरी लूटता है इंडिया को। उसका पहला लूट आपका, आपका जो सोमनाथ टेम्पल है पूरी तरह से उसको लूट लेता है। फिर उसका कोई भी इरादा नहीं था कि वो अपना किंगडम भारत में स्थापित करे। तो जब वो बूढ़ा हो जाता है और जब कहा जाता है कि वो जब मर गया, पृथ्वीराज चौहान ने मर गया according to the Prithviraj Saho book जो है चंद्रबरदाई का लिखा हुआ, वहाँ पता चलता है कि जो मोहम्मद गौरी था उनको पृथ्वीराज चौहान ने मारा। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं वो बूढ़ा हो गया था तो मरा। तो कभी कोई इसका इतिहास जो है मोहम्मद गौरी का, उसकी डेथ बहुत ही मिस्ट्री है और पृथ्वीराज चौहान की दरअसल हुआ क्या कोई नहीं जानता है।
तो उसके बाद जो कमांडर था कुतुबुद्दीन ऐबक, किसका, मोहम्मद गौरी का, उसको ये डायनेस्टी मतलब बोलता है कि पावर मिल जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक जो था उसको पावर मिल जाता है मोहम्मद गौरी के द्वारा, और ये दरअसल किंग बन जाता है किसका, तो ऐबक का। ये यहाँ से स्लेव डायनेस्टी शुरू होता है। और ये दरअसल बता दें कि जो स्लेव डायनेस्टी, खिलजी डायनेस्टी, तुर्क डायनेस्टी और सैयद डायनेस्टी, ये दरअसल केवल लोधी डायनेस्टी को छोड़ के ये चारों डायनेस्टी कहाँ के थे, दरअसल ये तुर्की के थे, ठीक है। अब ये जो लोधी डायनेस्टी है दोस्तों, ये लोधी कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो लोधी आपका अफगानी थे, तो लोधी आपका अफगानी थे दोस्तों। अब जो था स्लेव डायनेस्टी शुरू होता है और यहाँ से हमारा दिल्ली सल्तनत शुरू होता है, जो कि 1206 से 1526 तक दिल्ली सल्तनत का पीरियड है यहाँ तक। फिर उसके बाद तो मुग़ल आते हैं आपका, फिर उसके बाद ब्रिटिश आता है। तो स्लेव को दरअसल गुलाम कहा जाता है हिंदी में, तो गुलाम डायनेस्टी जो है गुलाम, क्योंकि देखो कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम था किसका, तो मोहम्मद गौरी का। तो यहाँ से हमारा पढ़ना है स्लेव डायनेस्टी। तो चलिए शुरुआत करते हैं, स्लेव डायनेस्टी पढ़ते हैं।
शुरू करने से पहले अगर जो इस चैनल पर नए हैं प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन की जो बेल आइकन है उसे दबा लें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन हो आप तक मिलती रहे दोस्तों, और आप लोग रेगुलर अपडेट रहें। चलिए शुरुआत करते हैं।
स्लेव डायनेस्टी के सुल्तानों के नाम दोस्तों आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हो। तो इतने सारे उनके सुल्तान के बारे में नहीं पढ़ना है, कुछ इंपॉर्टेंट है जैसे कि आपको कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में पढ़ना है, इल्तुतमिश के बारे में पढ़ना है और आपको रजिया सुल्तान के बारे में पढ़ना है। फिर उसके बाद आपको बलबन के बारे में पढ़ना है, फिर आपको पढ़ना है खिलजी के बारे में, जहाँ से खिलजी डायनेस्टी शुरू होती है, क्योंकि वो भी गुलाम था किसके, तो ऐबक के गुलाम था खिलजी। तो यहाँ से हम लोग बस केवल इतना ही पढ़ना है दोस्तों इनमें। तो देखिए जो हमारे स्लेव डायनेस्टी के फाउंडर जो थे वो है कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है दोस्तों। ये दरअसल 1206 से 1210 तक ये रहे, अपना राज रखे। इन्होंने अपना कैपिटल लाहौर रखा, फिर बाद में दिल्ली कर दिया। कुतुबुद्दीन ऐबक दरअसल आपको बता दें कि ये जो थे कुतुबुद्दीन ऐबक, ये कुतुब मीनार बनाए थे, फाउंडर्स फाउंडर हैं ये कुतुब मीनार के, क्योंकि जब ये सूफ़ी संत के बाद इनका जो नाम हो गया था ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनका नाम हो गया था दोस्तों। इनकी डेथ दरअसल बहुत ही गजब तरीके से हुई थी, क्योंकि ये जो थे पोलो खेल रहे थे, जिसको अरबिक में तुर्की में कहा जाता है चौगन, ठीक है दोस्तों, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। पूछा जा सकता है कि बताइए कौन सा ऐसा दिल्ली सल्तनत का राजा था जो कि पोलो खेलते वक्त या चौगल खेलते वक्त उसकी मौत हो गई घोड़ों से गिर के। तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो थे वो घोड़ों से गिर के, जो घोड़ा पे से गिर के इनकी मौत हो जाती है पोलो खेलते टाइम, ठीक है। फिर दरअसल ये जो थे पहले मस्जिद बनाए थे दिल्ली में, जो इसका जिसका नाम है कुव्वत उल इस्लाम। ये दरअसल हिंदू टेंपल जो था जिसमें आपको जैनिज़्म बुद्धिज़्म के भी अवशेष मिलते हैं, उसको तोड़कर ये वहाँ पे पहला मस्जिद बनाया गया। फिर अढ़ाई दिन का झोपड़ा इन्होंने अजमेर में बनाया, जो कि आपका पार्वती टेम्पल, सरस्वती टेम्पल था, उसको तोड़कर इन्होंने अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनाया दरअसल अजमेर में। ये दरअसल विद्वान भी थे पढ़ाई में और बहुत सारे राइटरों का भी इन्होंने सहयोग किया, जैसे कि हसन निज़ाम जो कि राइटर है ताज उल मसीर के, और फ़ारुद्दीन जो कि राइट लिखे हुए हैं तारीख आई मुबारक शाही का, ठीक है। तो इनके बारे में दोस्तों आप जान लिए, कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी। अब क्वेश्चन दोस्तों बनता क्या है कि आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा इससे कि बताइए कौन सा ऐसा रूलर है जो कि स्लेव डायनेस्टी का फाउंडर है। तो याद रखिए जो कुतुबुद्दीन ऐबक हैं ये स्लेव डायनेस्टी के फाउंडर हैं। अब पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा रूलर है जो पोलो खेलते वक्त मर गए, तो याद रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक जो थे पोलो खेलते वक्त मर गए। या फिर ये भी पूछा सकता है कि कौन ऐसा दिल्ली सल्तनत का रूलर था जो कि पहला इंडिया में पोलो इंट्रोड्यूस किया, क्योंकि इंडिया में पोलो खेला नहीं जाता था, तो यही ऐबक जो थे पहला इंट्रोड्यूस किए। पोलो से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है कि कितने आपको प्लेयर होते हैं, तो याद रखिएगा पोलो जब खेलता है इंसान वो चार प्लेयर होते हैं, फोर ओनली फोर प्लेयर, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करें इल्तुतमिश। इल्तुतमिश जो थे दोस्तों ये 1210 लेके 36 तक इन्होंने अपना राज किया। इल्तुतमिश ये जो थे ऐबक के सन इन लॉ थे और ये अपना भी किंगडम बहुत फैलाए, आगे तक ले गए। इंडिया में बहुत जगह इन्होंने राजपूत लोगों को भी हराया और बताएं कि अजमेर, मलावा, ग्वालियर यहाँ भी अपना दरअसल दबदबा बनाए और उनका जो जितने भी राजपूत थे उनका भी इन्होंने ये किया, अभी क्या कहते हैं उसको, अभियान भी चलाया। तो एक बात और जान लो इनके बारे में कि उन्होंने जो तबक़ात ए नसारी के जो लेखक है मिनहाजिल उल नसारी का भी इन्होंने संरक्षण किया, ठीक है, क्योंकि ये जो इम्पोर्टेंट है ये एग्ज़ाम में आ चुका है दोस्तों, ठीक है। इनको फादर ऑफ कहा जाता है, एक मिनट सॉरी, इनको फादर ऑफ टॉम बिल्डिंग कहा जाता है दोस्तों, क्योंकि इन्होंने दिल्ली में ये दरअसल अपना मकबरा बनाए थे, ठीक है। और इनकी जो बेटी थी रजिया, ठीक है दोस्तों, इनकी बेटी रजिया जिन्होंने सत्ता इसके बाद इल्तुतमिश के बाद धारण किया, सत्ता पे बैठी। और रजिया के बारे में दोस्तों बताएं तो ये पहली मुस्लिम रूलर्स थी मुस्लिम में जो कि एक योद्धा थी। और इनसे दोस्तों बहुत ही मिस्ट्री इन पे पिक्चर भी बनी हुई है रजिया सुल्तान। इनके दरअसल बात करें तो ये 1236 से 1240 तक रहीं। इनसे पहले दरअसल दोस्तों इनका ब्रदर जो था सत्ता पे था, 1236 से दो साल तक रहा, फिर उनको खास चला नहीं तो रजिया सुल्तान बैठी।
लेकिन बहुत सारे जितने भी मुस्लिम जो धर्मगुरु थे इनके और जो रईस लोग थे, इनसे बहुत जलते थे रजिया सुल्तान से, क्योंकि वो लोग नहीं चाहते थे कि कोई मुस्लिम में जो लड़कियां हैं उनका काम है घर चलाना, पर्दे के पीछे रहना, बुरखा में रहना। लेकिन ये जो थी पूरी तरह से लड़का का कपड़ा पहनती थी और योद्धा की तरह रहती थी, तो लोग को, लोग जो थे इनसे जलते थे। और इन्हीं जलन के कारण दोस्तों एक बहुत बड़ा युद्ध हुआ आपका भटिंडा में, जो कि भटिंडा में इनको कैद कर लिया गया। किसके द्वारा? तो आपको मलिक अल्तुनिया के द्वारा इन्हें कैद कर लिया गया। और बाद में जो इनके जो हस्बैंड बनते हैं ये मलिक अल्तुनिया ही बनते हैं। ठीक है दोस्तों, इतना तक आपको याद रहिएगा। लेकिन बाद में क्या होता है कि जब ये वापस अपने जब शहर लौटते हैं तो उन वक्त, उस वक्त क्या होता है कि रजिया और इनके जो हस्बैंड होते हैं मलिक अल्तुनिया, इनकी मर्डर हो जाती है। हालांकि जो अल्तुनिया जो था, जब भटिंडा पे जब अटैक होता है इनका रजिया का, तो उस वक्त आयुक्त जो थे इनके लवर थे, इनको मार देता है। इनको मारने के, उसको मारने के बाद जो रजिया रहती है उसको जेल में कैद करके रखता है भटिंडा जेल में। फिर उसको जब सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है तो वो शादी कर लेता है रजिया से। फिर उसको भी मार देते हैं, दोनों को मार देते हैं। जब ये वापस अपने घर लौटते हैं तो डाकुओं ने इन पे हमला कर देता है। चार अक्टूबर उन्नीस, बारह सौ चालीस में, आई थिंक तेरह अक्टूबर था या फिर चौदह अक्टूबर, कुछ लोग कहते हैं तेरह अक्टूबर, डिफिनेट डेट नहीं पता है, लेकिन बारह सौ चालीस में इनकी डेट हो जाती है दोस्तों। तो दोस्तों रजिया तक जान लिया हम, अब बात करते हैं नेक्स्ट हमारा बालबन के बारे में। दोस्तों जो बालबन था उसका पूरा नाम था गयासुद्दीन बालबन, और इसका जो दरअसल रूल रहा 1266 से लेकर 1286 तक इसका रूल रहा। ये जो, जो था बालबन, ये एक चालीसा जो शुरुआत किया था, चालीसा जो एक गठबंधन है, इसको इल्तुतमिश ने स्टार्ट किया था, जो एक सदस्य था, ये बालबन भी उसमें का एक सदस्य था चालीसा का। कहा जाता है ऐसा कि ये बहुत ही बड़े चालाकी से जो बालबन था वो इस चालीसा का हिस्सा बना और फिर धीरे धीरे इल्तुतमिश की सारी फैमिली को ये मार डाला, सारी फैमिली को जी हाँ मार डाला। किसके? तो इल्तुतमिश के। जो बालबन बहुत ही चालाक था। फिर उसके बाद खुद अपने गद्दी पे बैठा 1266 में, फिर वो शासन किया। ये एक बहुत ही दुष्ट राजा था और बहुत ही घमंडी राजा था, क्योंकि ये जो था बालबन, ये चाहता था लोग इसकी पूजा करें और ये अपने आप को बोलता था कि ये जो है एक राजा, उसका दरअसल आप चरण चूमे, और बोलता था कि ये दरअसल एक भगवान के भी बराबर होते हैं जो राजा होता है, इसका मानना था। ये दरअसल
दुश्मनी लेता है किसके साथ? तो मंगोल के साथ। ये दरअसल दुश्मनी लेके अपनी मौत को निमंत्रित करता है, आमंत्रित करता है। और फिर इसको बालबन को जो चंगेज खान था मंगोलिया का राजा, इसको और इसके बेटे को भी मार डालता है। फिर उसके बाद इसका जो था सत्ता सब खत्म हो जाता है बालबन का। फिर उसके बाद दरअसल आते हैं क्यूबाद। जो क्यूबाद थे 1287 से 1290 तक रहे और ये जो थे एक लविंग पर्सन थे लोगों के द्वारा। फिर यहीं पे आपकी जो स्लेव डायनेस्टी थी वो ख़त्म हो गई। अब हमारी शुरू होती है खिलजी डायनेस्टी।
जो हमारी खिलजी डायनेस्टी थी दोस्तों, उसके जो फाउंडर थे वो दरअसल जलालुद्दीन फिरोज खिलजी इनका नाम था। ठीक है, ये डायनेस्टी कम से कम तीस साल तक रही, 1290 से लेकर 1321 एडी तक। ठीक है, ये डायनेस्टी आपका नॉर्थ इंडिया में भी रूल की और साथ साथ में साउथ डेक्कन में भी उन्होंने अपना दबदबा बनाया और जो इनकी कैपिटल थी वो दरअसल दिल्ली को रखा इन्होंने। इस डायनेस्टी के जो इंपॉर्टेंट रूलर्स हैं, आपको जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में पढ़ना है, अलाउद्दीन खिलजी और मुबारक शाह जो है उनके बारे में पढ़ना है। ये तीन रूलर्स के बारे में पढ़ना है खिलजी डायनेस्टी में। जो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी जो थे ये दरअसल स्लेव डायनेस्टी के भी रूलर थे और ये दरअसल बात करें तो ये स्लेव थे किसके, कुतुबुद्दीन ऐबक के भी। ये जो थे अपना पहला दरअसल दबदबा बनाया इन्होंने अपने नॉर्थ इंडिया में और इनका एक सोच था कि जो लार्ज मेजोरिटी है हिंदू उनको ख़त्म नहीं किया जा सकता है और यहाँ पे पूरी तरीके से इस्लाम यहाँ जो है नहीं मतलब रख सकते हैं अपने काबू, अपना इस्लाम नहीं बना सकते कुछ कुछ स्टेट को। लेकिन जो इनके बोलिए सन इन लॉ या फिर इनके खुद भतीजे जो थे, जो इनके भतीजे इन पे अटैक करते हैं और बाद में इनको हरा देते हैं। किसको? जलालुद्दीन खिलजी को। कैसे? क्योंकि जो इनका भतीजा जो था या आप दामाद कहिए, इनकी बेटी से शादी करता है उल, उल्लग खान से और ये दरअसल दिल जीतता है किसका? तो चंगेज खान का। ये जो था इसके ग्रेट जो कमांडर थे मलिक, गाजी मलिक जो था इनका ग्रेट कमांडर था, जो कि यादव, जो साउथ में जो यादव थे वो देवगिरी के रहने वाले थे, वो दरअसल उनको हराता है। जो किंग थे देवगिरी के वो रामचंद्र देवा, काकतीय किंग प्रताप रुद्र देवा, उनको साथ भी लड़ाई होता है, उनको भी हराते हैं और पांड्याज को भी हराते हैं जो मदुरई में थे। वहाँ भी इन्होंने अपना रूल किया और जाकर रामेश्वरम में भी अपना एक मॉस्क्यू, एक मस्जिद बनाया साउथ में भी। और जो गाजी मलिक थे वो दरअसल एक विश्वसनीय कमांडर थे किसके? तो ये दरअसल पहले तो जलाउद्दीन के थे, लेकिन बाद में जलाउद्दीन को हटा दिया कौन? अलाउद्दीन, जो इनके सन इन लॉ थे, इनको हरा दिया, मतलब धोखे से इनको मार डाला और इनकी बेटी से शादी किया। अब ये जो गाजी मलिक जो थे किसके कमांडर बनते हैं? अलाउद्दीन के।
अलाउद्दीन का ज़्यादा रोल नहीं था क्योंकि अलाउद्दीन एक कट्टरवादी मुस्लिम था और वो दरअसल बहुत सारे हिंदुओं की मंदिर वगैरह सब बर्बाद किया था और बहुत सारे हिंदुओं को इस्लाम में भी कन्वर्ट किया था दोस्तों। फिर जो उसका बेटा था आया, वो दरअसल कुतुबुद्दीन मुबारक शाह, ये दरअसल 1326 से लेकर 1320 तक, सॉरी 1316 से लेकर 1320 तक रहा। कौन? कुतुबुद्दीन मुबारक शाह। और ये जो था अलाउद्दीन के ठीक अपोजिट था, सॉफ्ट दिल का था और ये विश्वास रखता था जनता का दिल जीतने में दोस्तों, ठीक है। ये सोचता था कि अगर प्रजा खुश रहेगी तो राजा खुश रहेगा, ये इस तरह का सोच था। लेकिन इसका दरअसल ज़्यादा तक चला नहीं जो एडमिनिस्ट्रेशन था और इसको, इसकी जो पावर थी वो वीक होने लगी और जो इसके कमांडर थे जो मलिक गाजी, वो इस पर अटैक करके अपना डायनेस्टी शुरू करते हैं। तो तुगलक डायनेस्टी आपका दोस्तों शुरुआत होता है 1320 लेके 1414 एडी तक चलता है। ये बेसिकली तुर्की के रहने वाले थे। पंचानवे साल इन्होंने रूल किया। इनके जो इम्पोर्टेंट सुल्तान के नाम बात करें तो गियास अल-दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज शाह तुगलक, ये तीन जो थे इन्हीं के बारे में हमें जानना है। लेकिन एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट रियल सुल्तान बात करें कौन, नुसरत शाह, ये जो था ये बहुत ही रियल सुल्तान कहा जाता है क्योंकि इन्होंने काफ़ी अपना एम्पायर जो था आगे तक एक्सपेंड किया और बोला जाता है कि ये दरअसल नेक दिल के राजा थे। अब एक एक करके हम इनके बारे में जानेंगे दोस्तों, तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों जो गयासुद्दीन तुगलक थे वो दरअसल गाजी मलिक ही थे, इनका दूसरा नाम था और यही फाउंडर हैं आपके तुगलक डायनेस्टी के, जो कि आपका 1320 से लेकर 1325 तक रही। तुगलक डायनेस्टी को दोस्तों कभी-कभी कुरुना तुर्क भी कहा जाता है क्योंकि इनके जो पिता का नाम कुरुना तुर्की था। और दोस्तों अगर कभी भी एग्जाम में आए कि कुरुना तुर्क बताइए दिल्ली सल्तनत में से कौन से डायनेस्टी का नाम है, तो याद रखना तुगलक डायनेस्टी का नाम है। ये दरअसल अपना जो टाइटल था वो दरअसल दिल्ली के ये पहले सुल्तान थे जो अपना टाइटल गाजी रखे थे दोस्तों। और ये दरअसल किसके एडमिनिस्ट्रेशन में रहते थे, तो ये दरअसल अलाउद्दीन के एडमिनिस्ट्रेटिव थे। लेकिन बाद में जब इन्होंने इंडिपेंडेंट घोषित किया अपना राज, तो ये दरअसल अलाउद्दीन के जो कुछ प्रोजेक्ट थे उनको कंप्लीट किए और कुछ सिस्टम थे उसको कंटिन्यू किए, जैसे कि चेहरा, चेहरा सिस्टम और दाग सिस्टम उसको भी कंटिन्यू रखा। ये जो थे बहुत अच्छे एक एडमिनिस्ट्रेटिव रहते हुए एक अच्छे इंजीनियर भी कह सकते हैं, क्योंकि उस वक्त इन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट डैम वगैरह भी कंस्ट्रक्ट करा, इरिगेशन के लिए एग्रीकल्चर मैनेजमेंट किए। और ये दरअसल अपना एक फोर्टफुल सिटी भी बनाया तुगलक, तुगलकाबाद, जिसको बाद में इन्होंने अपना कैपिटल रखा दोस्तों, याद रखना। ये जो थे इनके बेटे गुना खान, इनको अथॉरिटी दी कि जाए जाओ और वरंगल जो कि
काकत्या में था और पांड्या जो कि मदुरई में जो रूल करते थे वहाँ पे अपना एडमिनिस्ट्रेटिव रिबिल्ड करने को दिए, अपने बेटे को बोला। इनका दरअसल जो सूफी संत सूफी संत शेख निजामुद्दीन औलिया था, उनके साथ इनका रिश्ता थोड़ा गंभीर नहीं था दोस्तों, उतना अच्छा नहीं था। और बात करें कि इनकी मृत्यु 1325 में हो गई थी दोस्तों, क्योंकि वो दरअसल एक मंडप से गिरने के बाद इनकी जो थी इनकी मृत्यु हो गई थी एक ऊंचे मंडप से गिरने के बाद। लेकिन जो इब्न बतूता जो थे मोराको को मोराको से जो आए थे वो बताते हैं, उनका ओपिनियन है कि ये दरअसल इनकी जो मृत्यु हुई थी स्टोवेज जो आपका इनके बेटे के द्वारा बनाया गया था वो तोड़ तोड़ फोड़ के रखे थे और इनके बेटी के साथ जो इनका रिलेशन था उनका अच्छा नहीं था, तो उनके हिसाब से वो बोलते हैं कि इनकी जो मृत्यु है इनकी बेटे के द्वारा हुई थी लड़ाई झगड़े में दोस्तों। फिर इसके बाद दरअसल मोहम्मद बिन तुगलक जो कि इनका बेटा था, गुना खान इनका रियल नेम है, ठीक है, इन्होंने अपना जो था पावर आगे तक बिल्ड किया और दोस्तों ये जो थे लैंड रिवेन्यू को भी बहुत इंक्रीज कर दिए, जो कि एक गंगा यमुना नॉर्थ इंडिया के बीच में जो एरिया आता है दो, वहाँ पे इन्होंने अपना जो था लैंड रिवेन्यू भी बहुत बढ़ा दी थी। इन्होंने अपना सोचा कि जो साउथ डेक्कन है उसमें इन्होंने सोचा कि उसको अगर हम डेवलप करेंगे कि बेटर एडमिनिस्ट्रेशन देते हैं तो वहाँ पे मेरे इनको अच्छा खासा इनकम होगा। लेकिन वहाँ पे पानी की कमी होने के कारण इन्होंने जो अपना टाइटल था, पहले तो ये दिल्ली अपना दिल्ली से इन्होंने अपना देवगिरी अपना टाइटल रख लिया। फिर जब इन्होंने देखा कि देवगिरी में जो नाम इन्होंने बहुत चेंज किया, देवगिरी को इन्होंने दौलताबाद रखा, ठीक है। और जब यहाँ पे पानी ना मिलने के कारण वापस जो थे ये दिल्ली चले गए और वहाँ पे देवगिरी से अपना टाइटल शिफ्ट करके दिल्ली रख दिए, क्योंकि वहाँ पे पानी की कमी हो गई थी, जिसके कारण जो ये सोचे थे कि अपना एडमिनिस्ट्रेटिव वहाँ बनाएंगे साउथ डेक्कन में, तो वो नहीं बना पाए, तो चले गए वापस। फिर इनके बाद दरअसल जो आते हैं फिरोज़ शाह तुगलक, ये जो थे मोहम्मद के कजिन्स थे जो सुल्तान की गद्दी लिए और वहाँ बैठे। ये जो थे जितने भी लोन थे जो प्लीजेंट से लिए जाते थे गरीबों से, वो सब कैंसिल कर दिया और इन्होंने एक सिस्टम रखा टैक्सेस का, जो कि एक एक बटा दस तिहाई जो लैंड का रिवेन्यू वो केवल हिंदुओं से लिया जाएगा और जो बाकी जो थे वो जो नॉन मुस्लिम उनसे टैक्सेस ली जाएगी। लेकिन जो प्रॉपर्टीज़ था जिनके पास, वो प्रॉपर्टीज़ का टैक्स 2.5% केवल और केवल मुस्लिम दिए जाएंगे, जिसमें से इसको बताया गया है ज़कात, जो कि tax of properties by Muslim only, जजिया जो कि टैक्स बाय नॉन मुस्लिम, और खराज जो कि 1/10 प्रोड्यूस ऑफ लैंड जो टैक्सेस होते थे वो हिंदू केवल देंगे दोस्तों। तो ये याद रखिएगा, ये तीन नाम हैं, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, इसको याद करना जरूरी है। अब दोस्तों जो था इन्होंने दरअसल याद रखिएगा 4 कैनाल भी दरअसल बनाए थे,
इरिगेशन के लिए, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के लिए। और ये बहुत एक कहिए तो इंटेलिजेंट राजा थे, बाकी इनके जितने भी राजा आए हैं दोस्तों। अब दरअसल अब हमारा जो शुरू होता है सैयद डायनेस्टी। सैयद डायनेस्टी में दोस्तों उतना इंपॉर्टेंट नहीं जाना, लेकिन फिर मैं बताऊंगा कि यहाँ जो थे इनके सुल्तान का नाम याद रखना है, खिजर खान, मुबारक शाह, मोहम्मद शाह और आलम शाह। ये जो थे चार इंपॉर्टेंट रूलर थे। ये दरअसल आपका जो सैयद डायनेस्टी चौदह से चौदह से लेकर चौदह सौ इक्यावन एडी तक रहा। और जो सैयद डायनेस्टी के जो फाउंडर है याद रखिएगा सैयद खिजर खान जो थे, ये दरअसल इनके फाउंडर थे सैयद डायनेस्टी के। और ये दरअसल सैंतीस साल तक इन्होंने रूल किया भारत में, ठीक है। फिर इसके बाद दरअसल मोदी लोदी जो थी डायनेस्टी ये अटैक की और वहाँ पे अपना सत्ता अपना स्थापित की और फिर वहाँ से लोदी डायनेस्टी शुरू होती है दोस्तों। ये जो थी लोदी डायनेस्टी ये दरअसल अफगानी थे और बाकी के जितने भी अभी तक हमने डायनेस्टी पढ़ा वो सारे के सारे सब तुर्की के थे, तुर्की से आए हुए थे। लेकिन उसके बाद जो आता है हमारा लोदी डायनेस्टी ये दरअसल अफगानी थे दोस्तों, याद रखिएगा। और ये दरअसल लोदी डायनेस्टी पूछा जा सकता है कि who is the last dynasty of Delhi Sultanate, तो याद रखिएगा लोदी डायनेस्टी जो था दिल्ली सल्तनत का आखिरी डायनेस्टी था। तो जो लोदी डायनेस्टी के जो फाउंडर हैं वो दरअसल आपका बहलूल लोदी जो थे, चौदह सौ इक्यावन से लेके चौदह सौ एटी नाइन तक उन्होंने अपना रूल किया और अपना जौनपुर को इन्होंने अपना डायनेस्टी जौनपुर में दरअसल स्थापित किया था दोस्तों। और उसके बाद दरअसल उसके बाद रियल जो आते हैं सिकंदर लोदी, जो रियल यहाँ पे कहा जाएगा कि इन्होंने इंट्रोड्यूस किया गाज ई सिकंदराई, जो कि सिकंदर सियार जिसका मतलब होता है थर्टी टू डिजिट, जो कि कल्टिवेटिंग लैंड इंट्रोड्यूस किया। याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि हु इंट्रोड्यूस गाज ई सिकंदराई, तो याद रखिएगा सिकंदर लोदी ने किया। सिकंदर लोदी दरअसल इनका रियल नेम भी पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा निजाम खान दरअसल इनका रियल नेम है। और नोबलिस्ट जो थे लोधी, जो तीन लोधी रूलर्स थे उनमें से ये नोबलिस्ट थे दोस्तों, याद रखिए सिकंदर लोधी। इनकी जो दरअसल बात करें कि इनकी कब कब कहाँ से कितनी देर रूल किया, तो चौदह फोर्टीन हंड्रेड एटी नाइन से लेकर फिफ्टीन हंड्रेड सेवेंटी तक इन्होंने रूल किया। फिर दरअसल ये दरअसल पंद्रह सौ चार में इन्होंने आगरा सिटी को खोजा और नाम दिया आगरा, और वहाँ पे अपना कैपिटल स्थापित किया दोस्तों, ठीक है। फिर उसके बाद इब्राहिम लोदी आए, पंद्रह सौ सत्रह से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस एडी तक इन्होंने रूल किया इब्राहिम लोदी। फिर उसके बाद फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है डेट याद रखिएगा, फिफ्टीन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स पंद्रह सौ छब्बीस में बैटल होता है पानीपत में, जो कि मारे जाते हैं किसके हाथों, तो बाबर के हाथों मारे जाते हैं। फिर उसके बाद जो लोदी डायनेस्टी है वहाँ समाप्त होती है और इसी के साथ दिल्ली सल्तनत भी समाप्त होती है दोस्तों। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताइए जो लास्ट रूलर था दिल्ली सल्तनत का वो कौन था, तो याद रखना इब्राहिम लोदी जो था लास्ट रूलर था दिल्ली सल्तनत में, और ये लोदी डायनेस्टी का भी लास्ट रूलर था। फिर उसके बाद तो बाबर आता है, फिर बाबर के बाद आपका मुगल डायनेस्टी, फिर उसके बाद ब्रिटिश आ जाते हैं।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का पूरा लेक्चर। आशा करते हैं आपको बहुत अच्छा लगा हो दोस्तों और बहुत पसंद आया होगा दोस्तों और समझ में भी आया होगा दोस्तों। अगर समझ में आ रहा है दोस्तों तो प्लीज़ हमें फॉलो कीजिए, हमारे Facebook पे, WhatsApp पे सब नोट्स अवेलेबल है। Lucent Classes को फॉलो कीजिए दोस्तों, ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको सारे नोट्स ये सब जब सब कुछ आपको हिंदी इंग्लिश में अवेलेबल है, वहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हो, पढ़ सकते हो। और अगर वीडियो अगर आपका अच्छा लग रहा है मेरा तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। अगर आपको जो वीडियो है आपको ऑडियो में सुनना है तो आप मुझे खबरी पे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ लिंक दी हुई है, एक क्लिक पे आप खबरी ज्वाइन कीजिए और मेरे सारे जो भी है वीडियो लेक्चर आप ऑडियो में सुन सकते हैं दोस्तों। तो धन्यवाद दोस्तों, हैव ए गुड डे।